कहानी की शुरू में एक बंदा गहता है, मेरा फास्ट लाइफ की शुरू से मुझे कल्टिवेशन के लिए यूस्ट क्या गया है, मेरा नाम ये यान है, एक पड़ाही जिसका 999 बार पुनर जन्म हो चुका है, यह मेरी इनर स्पिरचल उर्जा के साथ साथ कल्टिवेशन के ये एक बड़ा बूस्ट है, एक विशेश अक्वेरिंग अरे का उप्योग करके, कल्टिवेशन इसे आसानी से प्राप्त कर सकते हैं, और इसलिए मेरे पिछले जीवन में, मैं हमेशा शक्तिशाली कल्टिवेशन द्वारा बहुत अधिक स्पिरिचल एनजी छीन लिये जा मैं उसकी कल्टिवेशन में एक हेलफूर टूल था, इसे ज्यादा कुछ नहीं, और हम ये यान को देखते हैं, जो दस साल से यहाँ पर किसी टूल की तरह यूज़ किया जा रहा है, और ये यान जड़ से कहता है, ये बह नहीं है, जो मैं चाहता हूँ, और सिम शिफ्ट हो ओपन हो रहा था, और एक सिस्टम बताता है, सिस्टम अवेकिनिंग हो रहा है, और ये यान इदेखकर किन्फ्यूस्ट हो जाता है, और पॉर्टल से एक पैट बहार निकल कराता है, और शो आप करते हुए कहता है, मैं लॉड्मियो हूँ, इस सिस्टम का असिस्टेंट और यदि आपका मन यहीं है, तो अभी आपका शरीर अभी उसी स्थान पर है, और ये तुम्हारा information panel है, ये यान information panel में देखता है कि system को awakening करने में एक हचार साल लग गए, जो कि system का 0.01 प्रतिशतेज है, तभी ये यान system panel को दिखाता हुए पुछता है, इसमें तुम्हें एत खरते हुए कहता है यह आन तो बहुत ज्यादा खातर नाक लाग रहे हो, अटाक आकार दोनों गार को लगता है देखकर थर्ड एल्दर शॉक हो जाता है और ये यान बाहराता है और थर्ड एल्दर ये यान को देखने बाद कहता है तुमने क्या किया एक कहकर कोड़ा से अटाक करने के लिए चले जाता है और कहता है बहतर होगा क्या आप बात गोल्डन कोर रीलम पर है और यहान कहता है आध मुझे यहां से जाने से कोई नहीं रोग सकता है कहकर स्पिरिप फिल First Elder, आप मेरे लिए एक काम करो, ये यान मेरे लिए माइने रखता है, मैं नहीं चाहता कि उसके कारण कोई परेश्यानी हो, इसलिए आप जाए, ये यान को ले ले आए, तब First Elder, येस मैम कहकर चला जाता है, और Sim Shift होता है, Third Elder कहता है, बस्टर तुमने मेरे चेहरे पर मुपका हमारा, तभी Lord Mew बोलता है, ये तो आसान था, लेकिन आपके पास तीन मिनट से भी कम समय बचा है, जो करना है, जल्दी करो, ये यान अटाइक को रेडी करते हुए कहता है, केवल तुम्हें मारकर ही मेरे यहां से जा सकता हूँ, इस अटाइक को देखकर Third Elder दर जाता है, ल और ये देखकर Lord Mew कहता है, ये यान केफल हो जाओ, हमारा समय खत्म हो रहा है, इतना कहते ही सिस्टम बताता है, फिल का 10 मिनिट का अफेक्ट खत्म होता है, और तभी Third Elder कहता है, First Elder है किजिए ये यान को पकड़ने में, और First Elder कहता है, ये यान यदि तुम अभी समर्पन कर Lord Mew कहता है, शांत हो जाओ, आगर तुम इस फिल का यूस्ट करोगे, तो तुम्हारा कल्टिवेशन बरबाद हो जाएगा, और तब ये यान कहता है, मेरे पास ओर क्या विकल्प नहीं है, इक हकर इस फिल को ये यान निगा लिता है, और इस बजाए से ये यान के बोड़ी और भी यान के यान के बचने का किसीज करता है, और हम देखते है यान को जो मुसकुराहा था, और तब ही यान तेजी से आगे बढ़ जाता है, और तब ही First Elder कहता है रुप जाओ उन लोगों को कटना बन कर और हम ये यान को देखते है कि अपने हाथ में spiritual power activate करकर slash attack करते हुई union sec का सारे disciple को गाजर मूली की तरह से करते हुई आगे बढ़ रहा था और इसी तरह से यहां से निकल जाता है और तब First Elder कहता है मुझे उसको कम समझने का गलती नहीं करना चाहिए भाग मेरा heavenly sword attack पूरी तरह से उसके उपपरने से पहले ये यान यहां से चला गया और हम ये यान को देखते हैं अभी तक भाग रहा था कुछ देखते हुए कहता है ये तो fairy rejected zone है rumor यह है कि nascent soul realm का cultivator भी यहां मर सकता है और मेरी spiritual energy खत्म हो रही है बेथर होगा कि इसे एक बार आजमा लें और तभी ये यान के पीछे से कहता तुम कहां जा रहे हो ये यान और हम दीखते हैं कि पीछे से बहुत सारे attack तेजी से आकर ये यान को बहुत जोर से हिस हो रहा था और ये यान दीखता है सारे attack fairy union ने किया था और ये यान निचे गिरने लगा था तभी Ferry Union एक अटाक के हेल्प से ये यान का हाथ को जकर लेती है और ये यान कहता क्या आप मुझे वापस ले जाना चाहते हैं लेकिन मेरा जाने का कोई मूड नहीं है ये कहकर उस अटाक को कट कर देता है देखकर Ferry Union शौक हो जाता है और निचे गिरने हु और अपनी जान की कीमत पर उससे धून कर ले आओ और First Elder कहता है येस माम और Simp shift होता है और हमें दिखाया जाता है Dark Forest को जो Ferry Rejected Zone है और हम एक लेडी को देखते हैं चोकि कारनल वाइन में लिपता हुआ था और कारनल वाइन का कांटा चुब रहा था और ये लेडी कहता है लगता है कि यहां कोई आ रहा है और Simp shift होता है ये यान को देखते हैं जो उपस से नीचे गिर गया था और ये यान कहता है था क्या ये falling very rejected zone है चारों और यहां पर बहुत अंधेरा है और यहां की प्रित्वी भी वैसी ही है Lord Mio कहता है आप इतनी उचे स्थान से गिरने प देखते हैं कि ये यान का सारे Meridian बरबाद हो गए हैं हाला कि ये यान यान उनसे चुटकार अपाने में काम्याब रहा है और ये यान कहता है अब क्या करों और तब Lord Mio आपने आपको खरोचते हुए कहता है आप अपने broken हुए Meridians को fix करने के लिए prop का उपयोग कर सकते हैं और तब ये यान कहता है सच मुच आशा है कि सिस्टम में ऐसा कुछ है लेकिन ये यान को Lord Mio की बाते थोड़ा सा देरी में समझाता है और तब ही ये यान शौक होते हुई कहता है क्या हमारे पास एक है और Lord Mio कहता है of course we do और ये यान funny तरह से Lord Mio को कहता है यह मुझे दो अभी दो और ये देखकर Lord Mio थोड़ा सा दर जाता है और तब हम देखते है कि Lord Mio सिस्टम में कुछ धूरते हुई कहता है ऐसा एक प्रॉप है लेकिन ये फ्री नहीं है एक एहते ही सिस्टम को प्रेस कर देता है और हम ये यान को देखते हैं चो इस नचारा को देखकर हिर हो गया है और तभी Lord Mio कहता है आप सिस्टम के स्टो को देख रहे हैं और इसमें प्रतिय प्रॉप को आपके पॉइंट के साथ बदला जा सकता है और आपको सिस्टम की तरफ से डेली टास्क होता है और जब तक आप उन टास्क को पूरा करते हैं तब तक आपके पास और हम ये यान को देखते हैं जो Spirit Recovery Pill और Spirit Recovery Potion को देखकर हैरान हो गया है और हमें उन प्रॉप के बारे में जानकारी दिया जाता है Spirit Recovery Pill से तूटे हुए Meridian के हिस्से को ठीक किया जा सकता है और इसे कई बार इस्तिमाल किया जा सकता है और इसे खरीदने के लिए आवश्य पॉ Meridian को ठीक किया जा सकता है और ये यान कुछ होते हुए कहता है मुझे अन्य सुप्रीम प्रॉप्स भी मिल सकता है ट्रेशर और स्क्रॉल सब मेरे होंगे ये यान और भी कहता है और अब ये लेडी आगे बढ़ जाता है ये यान के तरफ और ये यान ए देखकर पूरी तरह से दर जाता है और हम देखते हैं कि ये लेडी तेजी से आगे बढ़ कर ये यान को पकर लेता और तब ये यान कहता है डामज मैं अभिल नहीं सकता क्या उससे यान यून ने मुझे वापस लेने के लिए भीजा है और ये यान कह रहा है वह क्या कर रही है और हम देखते है कि यान्यून सेक्ट की डिसाइपल के उपर वाइन से लगाता और अटाक के बाद अटाक हो रहा था, इस कारण से कुछ डिसाइपल्स मर गया है, और इस ट्री ने वाइन से लागातार बुरी तरह से अटेक करते ही जा रहा था, और उन सब को First Elder और एक Elder दूर से देख रहा थ तभी first elder के साथ आया हुआ lady elder दरते हुए कहती है sir, falling fairy rejected zone में mysterious restrictions active हो गया है, इसका मतलब है कि ये tree इन लोगों को forest के अंदर जाने से रोक रहा था, और lady elder और बोलता है इस दर पर हमारे यहां मौझूद सभी disciples मर जाएंगे और एक disciple attack को डोच करते हुए बोलता है seriously, मैं चाहते ह है कि हम यहां ये यान को खोजे, और a disciple बहुती जादा दर गया है, और a disciple सब को कहता है हम अपनी जान गवा सकते हैं, और तभी a disciple पिछे मुरकर यहां से भाग कर जाने लगा था, लेकिन तभी first elder उस disciple के गर्दन को पकर लेता है, इस कारण से इस disciple को बहुत जादा दर्द ह रहा था, और तभी first elder उस disciple की गार्दन को तोर कर मार देता है, और निचे पिक देता है, ये सब देखकर सारे disciples दर जाता है, तब first elder कहता है जिसकी भी gets cold होगा, उससे मार दिया जाएगा, इन सभी कारण से सारे disciples बहुत जादा दर चुका था, और अब first elder बोलता है तुम सब को अपनी जान की कीमत पर भी ये यान को धूनना है, first elder lady elder को कहता है यहां और अधे disciples को ले आए, lady elder कहता है yes, तब first elder आपने मन में सोचता है अगर हम ये यान को नहीं धून पाते, तो ferry union मुझे इतनी आसानी से नहीं छोड़ेगा, और sim shift होता है और देखते हैं इन दोनों क जो अभी तक एक दूसरे से लिटा हुआ था, और जब ये लड़की किस करना बंद करता है, और तब ये दोनों निचे गिर जाता है, और ये यान का spiritual energy खात्म हो जाने के कारण ये यान बेहोश हो जाता है, और sim shift होता है और हम ये यान को 3 days के बाद देखते हैं, जो अभी उसे जंगी बेल एनी कार्नल वाइन द्वारा जहर दिया गया था, और अब ये यान कहता है कार्नल वाइन, ओ, इसलिए उसने खुद को बचाने के लिए मेरे साथ है सकिया, यही कारण है कि उसने यह अभिव्यक्ति प्रदर्शत की, और अब ये यान कहता है Lord Mio system panel को open करो, और जब आब में Lord Mio बोलता है समझ गया, मैं आओ, और अब ये यान system panel में देखते हुए कहता है, मेरा शरीर ठीक लग रहा है, और तब ये एक notification आता है, और notification के थूँ ये यान देखता है, उसके पास अब 3 points है, और ये यान हिरान होते हुए कहता है, जब मुझे daily task क्या थ मालूम नहीं था, और मैंने daily task समाप कर दिया, लेकिन कैसे, और अब ये यान new notification को देखता है, 5 new खोजे और उसे चर्म सुप तक पहुचाएं, क्षद 2 घंटे, और अब ये यान blast करते हुए है, कहता है, ये किस प्रकार का daily task है, Lord Mio बोलता है बहुत अच्छा, यहां तक कि अब ये यान बोलता है, आपने उसके बारे में notes क्यों ये, Lord Mio बोलता है, आप ऐसे लड़के की तरह लग रहे हैं, जो अपना कौमार्यक हो रहा है, लेकिन इसे स्वीकार करें, आपसे अदे का नुभवी कोई नहीं है, तब ही ये यान बोलता है, क्योंकि मुझे हर बार मजबूर किया जाता था, और अब ये यान के हाथ में कुछ चीजी टच्ट होता है, और Lord Mio इस चिसो को देख कर कहता है, यह एक साउंड टेलिपोर्टिंग रॉक है, जाने से पहले उसने इसे छोड़ दिया, और अब ये यान उस रॉक हाथ में लेती ही चमक रहा था, और पाट यही पर खत्म होता है,